Hello everyone, welcome to ookul. ookul में आप सभी का स्वागत है। आइए अपने इस कोर्स को आगे बढ़ाएंगे, that is लक्ष्य 100 plus 90 days revision series for UPSC CSE Prelims 2020। और आज हम पहुंच चुके हैं Day 61 में, 61वें दिन में हम लोग पहुंच चुके हैं। Environment को आगे हम कंटिन्यू करेंगे इन Part 2, ठीक है। तो देखेंगे हम लोग आज के दिन के वो पांच क्वेश्चंस क्या है जो सुबह के Quiz में अटेम्प्ट आप लोगों को, आप लोगों ने किए, आप लोगों को करने चाहिए थे। अगर आप लोग नहीं कर रहे हैं तो मेरी फिर से वही रिक्वेस्ट है कि प्लीज नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कोर्स का लिंक दिया हुआ है, जाके वहां से प्लीज एनरोल कर लीजिए। फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स है, जाके एनरोल कर लीजिए। 90 दिन में आपको 450 क्वेश्चंस मिलेंगे। और I know कि 5 मिनट दिन का, 10 मिनट दिन का अगर लगा के आपको अच्छे क्वेश्चंस मिल रहे हैं, क्वालिटी क्वेश्चंस मिल रहे हैं, क्वालिटी डिस्कशन देखने को मिल रहा है, तो I don't think इसमें करने में, इसको एनरोल करने में कोई आप लोगों का नुकसान है, ठीक है, फायदा ही होगा जो भी है। तो प्लीज जरूर इसको कर लीजिए और ये चीजें करना स्टार्ट कीजिए, Quiz अटेम्प्ट करना स्टार्ट कीजिए। और ये videos देखने के लिए जहां पर हम इन क्वेश्चंस का बहुत ही डिटेल में एनालिसिस करते हैं, Explanation जानते हैं कि क्या चीज सही है, क्या नहीं है, क्या पीछे की बैकग्राउंड स्टोरी है एंड ऑल, वो देखने के लिए आप चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए सो that की नोटिफिकेशंस मिस ना हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के दिन के वीडियो, देखते हैं आज के दिन के पांच क्वेश्चंस क्या है। देखिए पहला क्वेश्चन ये है, with reference to BT cotton, ठीक है। बीटी कॉटन एक तरीके का जीएम क्रॉप है, that is आपका जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, आपको पता है, ठीक है। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। पहला है कि it is the only GM crop, ये सिर्फ जीएम क्रॉप है allowed to be cultivated in the country, जिसकी जो अनुमति है वो सरकार से मिली हुई है कि सिर्फ और सिर्फ इसी जीएम क्रॉप को उगाया जा सकता है, ठीक है। दूसरा है कि cry one A B, cry one, cry one A B जो है वो इसकी हर्बिसाइड टॉलरेंट वेराइटी है, ठीक है। हर्बिसाइड टॉलरेंट वेराइटी है किसका, बीटी कॉटन का, ठीक है। तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है आपको बताना है। 15 सेकंड का टाइम आप लोगों के पास, ठीक है। BT cotton, BT stands for Bacillus thuringiensis, ठीक है। बैसिलस थुरिंजिएंसिस इसका एक बैक्टीरिया है, ठीक है। उसके बारे में भी हम देखते हैं पहले क्या है, पहले आप मुझे इसका जवाब बताइए। देखिए बी इसका सही ऑप्शन है, that is this one, ठीक है। सॉरी ये यहां पर, सॉरी ये इसका ऑप्शन जो है वो ए करेक्ट है, सॉरी, ठीक है, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा, I am sorry. ये ए जो है वो करेक्ट है, बी करेक्ट नहीं है, ठीक है। ए करेक्ट है, यानी कि this is the only crop, ठीक है, और ये जो है वो गलत है। क्या गलत है ये देखते हैं इसके बारे में क्या चीज है ये। देखिए BT cotton remains the only GM crop allowed to be cultivated in the country, इसलिए पहला स्टेटमेंट सही है, मैं फिर से बोल रहा हूं, ठीक है। Developed by the US giant that is Bayer Monsanto, it involves insertion of two genes. इसमें दो जीन्स डाले जाते हैं, one is your cry one A B and cry two B C from the soil bacterium. जो सॉइल बैक्टीरिया होता है that is bacillus thuringiensis, ठीक है, यहीं से ये नाम आया है बीटी into cotton seeds, ठीक है। और इससे क्या होता है कि this modification codes the plant to produce a protein toxic to Heliothis bollworm, ठीक है। हेलियोथिस बॉलवॉर्म यानी कि जो ये पिंक बॉलवॉर्म, इसमें जो कीड़ा लगता है, इससे बचाने के लिए ही इस जो बैक्टीरिया है उसको, जो टू जीन्स है उसको इसके अंदर इंसर्ट किया जाता है, ठीक है। Thus making it resistant to their attack. और कॉमर्शियल रिलीज जो था इस हाइब्रिड का was sanctioned by the government in 2002, यानी कि 2002 में इसको गवर्नमेंट की अनुमति मिली हुई है, ठीक है। अभी आगे एक चीज और हुई है फिलहाल हाल ही में कि जो फार्मर्स हैं अकोला में, अकोला एक शहर है महाराष्ट्र में, उसने क्या करा है कि इसका हर्बिसाइड टॉलरेंट वैरायटी जो थी बीटी कॉटन की उसको उगाया है, ठीक है। हर्बिसाइड टॉलरेंट वैरायटी यानी कि एच टी बी टी, ठीक है, एच टी मतलब herbicide tolerant variety of BT cotton involves the addition of, इसमें इन्होंने कौन सा जीन डाला है, that is C P four E P S P S, ठीक है। ये दूसरे सॉइल बैक्टीरियम से इन्होंने निकाला था, दैट इज एग्रोबैक्टीरियम टूमेफेसियंस, लेकिन इसको G E A C, G E A C ने इसको अनुमति नहीं दी है, तो इसलिए इसको नहीं उगाया जा सकता, ठीक है। लेकिन इसको उगाने के पीछे जो ये फार्मर्स थे, जो किसान थे, इनका क्या क्लेम था, इनका ये क्लेम था कि जो एच टी बी टी वैरायटी है, यानी कि जो ये आपकी hybrid herbicide, sorry herbicide tolerant जो वैरायटी है, वो क्या कर सकता है कि जो आप ग्लाइफोसेट होता है, एक हर्बिसाइड होता है ग्लाइफोसेट, ये उसको, उसके स्प्रे को अगर आप उसमें करेंगे हर्बिसाइड के लिए, तो ये उसको बेसिकली क्या कह सकते हैं कि विदस्टैंड कर सकता है या उसको झेल सकता है, ठीक है। That is use to remove weeds, ये वीड्स को हटाने के लिए होता है, and this is sustainable, substantially saves them from deweeding cost. तो यानी कि उनका ये कहना था, उनका ये पीछे इसके पीछे तर्क था कि अगर आप इसको यूज कर रहे हैं तो डीवीडिंग जो हमें बाद में करनी पड़ती है उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, और बेसिकली जो ग्लाइफोसेट है यानी कि जो हर्बिसाइड है ये उसको विदस्टैंड कर सकता है, लेकिन गवर्नमेंट के द्वारा इसको अभी तक अनुमति नहीं मिली है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, which one of the following states is Raiganj wildlife sanctuary located. इस तरीके के क्वेश्चंस भी यूपीएससी बहुत पूछता है, wild life sanctuary, bird sanctuary, इनके बारे में, ठीक है। तो बताइए कि रायगंज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो किस राज्य में स्थित है। 15 सेकंड का टाइम आप लोगों के पास, रायगंज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ या आसाम। ये देखिए इसका जो सही जवाब है दैट इज वेस्ट बंगाल, ठीक है। आइए इसके बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, क्या चीज है ये। रायगंज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो लोकेटेड है उत्तर दिनाजपुर जिले में, ठीक है, उत्तर दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट जो है वेस्ट बंगाल का, वहां पर, ठीक है। और इस सेंचुरी को बोला जाता है कुलिक, कुलिक बर्ड सेंचुरी भी बोला जाता है, drawing its name from the river Kulik. और यहां पर basically highest number of open bill stork population है। ये है देखिए ओपन बिल स्टॉक इस तरीके का दिखता है, इसकी पॉपुलेशन यहां पर सबसे ज्यादा है, not only in India but in Asia, and this makes the sanctuary unique, इसलिए ये सेंचुरी जो है वो यूनिक है, ठीक है। थोड़ा सा ये रिवर कुलिक के बारे में भी जान के रखिएगा, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन यूपीएससी कभी इनडायरेक्टली पूछता है। पहली चीज तो अगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आप प्रोटेक्टेड एरियाज की अगर बात कर रहे हैं <clears throat> तो उसमें किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं ये मैं आपको बताता हूं।
वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, नेशनल पार्क है, इनमें जो क्वेश्चंस आते हैं बहुत ही डायरेक्ट क्वेश्चन इस तरीके का आना तो बहुत मुश्किल है। जो मैंने आपको क्वेश्चन दिखाया कि कौन सा किस राज्य में लोकेटेड है, या वो अगर मल्टीपल स्टेटमेंट्स के फॉर्म में आएगा तो वहां पर एक स्टेटमेंट वो हो सकती है कि किस राज्य में लोकेटेड है। दूसरा जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट वहां से बनता है या दूसरा जो, अ, उसमें जो कंसेप्ट कवर किया जाता है यूपीएससी द्वारा, वो ये है कि वो जो एरिया है वो किस स्पीशीज के लिए फेमस है। दूसरा ये है कि वहां से कोई आसपास कोई नदी वगैरह बहती है क्या, ठीक है। तो ये इस तरीके के जो पॉइंट्स है वो आपको पढ़ के चलने हैं। मैं हमेशा आप लोगों को बता रहा हूं कि हो सकता है कि ये जो क्वेश्चंस है डायरेक्ट क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को नहीं मिले, वो नहीं मिलेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को नहीं मिलेंगे, ये तो मैं भी बोल रहा हूं। लेकिन एटलीस्ट आपको अगर ये सीरीज आप फॉलो कर रहे हो, ये कोर्स अगर आप फॉलो कर रहे हो, तो आपको ये जरूर पता लगेगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस हैं जो आ सकते हैं। या फिर अगर आप इस तरीके के टॉपिक्स कोई पढ़ रहे हो, आपने सपोज करो कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या नेशनल पार्क के बारे में पिछले एक डेढ़ साल में आपने न्यूज में सुना, तो आपको सिर्फ उसमें से क्या-क्या पॉइंट नोट डाउन करने हैं ये आपको पता लग जाएगा कि कौन से स्पीशीज के लिए वो फेमस है, फिर वो स्पीशीज जो है उसके बारे में थोड़ा सा उसकी आईयूसीएन का जो डेटा होता है, आईयूसीएन में वो कौन से लिस्ट में है, एंडेंजर्ड है कि वल्नरेबल है या एक्सटिंक्ट है, जो भी है वो थोड़ा सा देखना है। फिर वहां से आसपास से कोई नदी वगैरह बह रही है तो उसके बारे में देखना है। ये आपको क्वेश्चंस में से आइडिया लगेगा कि आपको क्या डेटा जो है वो नोट डाउन करके रखना है, ठीक है। तो रिवर कुलिक के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, ये जो कुलिक नदी है इसका फ्लो कुछ इस तरीके से चलता है कि कुलिक है, ये आगे जाके नागरी एक नदी मिलती है, वहां मिलती है, ये आगे जाके आपकी महानंदा नदी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा महानंदा है ये, महानदी नहीं है, ठीक है, महानंदा में जाके मिलती है। महानंदा आपकी आगे जाके पद्मा रिवर में मिलती है, इंपॉर्टेंट है, पद्मा रिवर में आपकी जाके पहले गंगा आती है, फिर इसमें ब्रह्मपुत्रा मिलती है, ठीक है, और फिर ये आगे जाके बेसिकली मेघना नदी में जुड़ती है और मेघना नदी से ये बे ऑफ बंगाल में यानी कि बंगाल की खाड़ी में ये चली जाती है, ठीक है। पद्मा के बारे में ध्यान रखिएगा, one of the biggest distributary है ये ऑफ गंगा की, ठीक है। तो कुलिक नदी का बेसिकली इस तरीके से फ्लो चलता है, कुलिक, नागरी, महानंदा पद्मा में जाती है, पद्मा में गंगा और ब्रह्मपुत्र मिलती है, आगे जाके पद्मा जो है वो मेघना में जाती है और वहां से ये बे ऑफ बंगाल में चली जाती है। तो इस तरीके की चीजें भी जो है वो आपको ध्यान थोड़ा सा रखनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे दिन का क्या है, which among the following is और are included in the CITES list, ठीक है। कुछ स्पीशीज के नाम दिए गए हैं, ये कौन से हैं जो इनमें से साइट्स की लिस्ट में इंक्लूडेड है। पहला है इंडियन स्टार टॉर्टोइज, दूसरा है टोकोई गीको, तीसरा है वेज फिश और चौथा है इंडियन रोजवुड, ठीक है। इनमें से सही कौन कौन से हैं, कौन कौन से इंक्लूडेड है ये आपको बताने हैं। Indian star tortoise, tokay gecko, wedge fish और इंडियन रोजवुड।
देखिए ये चारों के चारों इसमें जो है वो साइट्स की लिस्ट में है। आइए इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। इंडिया ने क्या किया था, इंडिया ने अभी जो लास्ट ईयर 2019 में जो इसकी सीओपी हुई है, that is conference of parties हुई है एटीन्थ नंबर की, उसमें इंडिया ने प्रपोजल सबमिट किया था regarding changes in the listing of various wild life species in the CITES secretariat. ठीक है, जो साइट सेक्रेटेरिएट की मीटिंग हुई थी यहां पर, ठीक है, मीटिंग हुई थी जिनेवा में, जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुई थी मीटिंग। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए, the proposal submitted are regarding changes in the listing of किस किस की स्पीशीज की हुई थी ये ध्यान रखिएगा, smooth coated otter, small clawed otter, Indian star tortoise, tokay gecko, wedge fish और इंडियन रोजवुड। ठीक है, ये पांच स्पीशीज है जिनके बारे में बोला गया था, सॉरी छह स्पीशीज। ठीक है, इसके बारे में भी आगे देखते हैं। पहले देखते हैं हम साइट्स क्या है। साइट्स है convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. ठीक है, और इसको बोला जाता है also is a Washington convention is a multilateral treaty to protect endangered plant and animals. तो जो एंडेंजर्ड प्लांट्स एंड एनिमल्स हैं उनका जो इंटरनेशनल ट्रेड है उसको रेगुलेट करने के ऊपर ये जो कन्वेंशन बना हुआ है that is your CITES convention. ठीक है, इसमें थोड़ा सा इसके बारे में और देखेंगे, इंपॉर्टेंट है ये। The species covered by CITES are listed in three appendices. तीन अपेंडिक्स में इसकी जो लिस्ट है वो बनती है। ठीक है, according to the degree of protection they need. पहला अपेंडिक्स है अपेंडिक्स वन, इसमें वो स्पीशीज आती हैं which are threatened with extinction. ठीक है, यानी कि जो विलुप्त होने के कगार पर है या उनका जो खतरा है वो विलुप्त होने का खतरा उनके पास है। ठीक है, तो इनमें जो ट्रेड है, trade in specimens of these species is permitted only in exceptional circumstances. ठीक है, अपेंडिक्स टू में वो आते हैं species not necessarily threatened with extinction but in which trade must be controlled in order to avoid utilization incompatible with their survival. यानी कि इन पे अभी तो आप कह सकते हैं कि विलुप्त होने का खतरा नहीं है, लेकिन इनके ट्रेड को, इनका जो व्यापार है, इंटरनेशनल जो ट्रेड है, उसको फिर भी इस तरीके से कंट्रोल करना है कि ऐसा ना हो कि आगे जाके जो इनका सर्वाइवल है वो मुश्किल खतरे में पड़ जाए। ठीक है, और तीसरा होता है appendix three, contains species that are protected in at least one country. जितनी भी इसकी पार्टीज हैं उसकी एटलीस्ट वन कंट्री में उसको प्रोटेक्ट किया जा रहा है और उस कंट्री ने बोला है has asked other side parties for assistance in controlling the trade. ठीक है, जो इस कंट्री में उसको प्रोटेक्ट किया जा रहा है उसने दूसरी कंट्री से, जो दूसरी इसकी कंट्रीज जो पार्टीज है उनमें बोला गया है कि इनको प्रोटेक्ट करना है, इसका जो ट्रेड है उसको कंट्रोल करना है। ठीक है, तो इन तीनों अपेंडिक्स में आप समझ सकते हैं कि फर्स्ट अपेंडिक्स जो है वो सबसे ज्यादा स्ट्रिक्ट है, सेकंड उससे थोड़ा सा लीनियंट है और तीसरा जो है वो सबसे ज्यादा लीनियंट है। ठीक है, तो ये हो गई साइट्स की बात। अब हम देखेंगे जो स्पीशीज के नाम यहां पर दिए गए हैं इनका क्या है। देखिए, पहला स्पीशीज जो बात की गई है वो है स्मॉल क्लॉड ऑटर। ठीक है, इसके बारे में इंडिया ने प्रपोजल ये रखा था कि इसको अपेंडिक्स टू से अपेंडिक्स वन में ले जाया जाएगा, ठीक है, और इसका जो स्टेटस है वो एक्सेप्ट कर लिया गया है, मतलब इंडिया की बात मान ली गई है। ठीक है, दूसरा स्पीशीज है स्मूथ कोटेड ऑटर। ठीक है, इसको भी बोला गया है कि इसको अपेंडिक्स 2 से अपेंडिक्स 1 में ले जाया जाए, ले जाया जाए और ये भी एक्सेप्ट किया जा चुका है। तीसरा है इंडियन स्टार टॉर्टोइज। ठीक है, इसको भी वही बोला गया है अपेंडिक्स 2 से अपेंडिक्स 1 में ले जाया जाए और ये भी एक्सेप्ट कर लिया गया है। और तीसरा जो है, जो चौथा है that is Tokay gecko. Tokay gecko को बेसिकली अगर आप देखेंगे इसका नाम तो ये एक तरीके से पेट लिजर्ड है। ठीक है, ये एक छिपकली है, पेट लिजर्ड, जिसको पाला जा सकता है। ठीक है, इसको बोला गया है कि इसको अपेंडिक्स 2 में इंक्लूड किया जाए, ये एक्सेप्ट कर लिया गया है। ठीक है, आगे इसमें एक और है that is wedge fish. Wedge fish को भी बोला गया है कि ये इंक्लूड कर लिया जाए अपेंडिक्स 2 में, ये प्रपोजल भी एक्सेप्ट कर लिया गया है। सिर्फ और सिर्फ जो प्रपोजल इंडिया का रिजेक्ट हुआ है वो ये है कि नॉर्थ इंडियन रोजवुड जो है, ठीक है, इंडियन रोजवुड या नॉर्थ इंडियन रोजवुड जो है, इंडिया ने प्रपोज किया था कि इसको अपेंडिक्स 2 से डिलीट कर दिया जाए, ठीक है, इसको हटा दिया जाए अपेंडिक्स 2 से, लेकिन ये प्रपोजल जो है इंडिया का रिजेक्ट कर दिया गया है। तो आप ध्यान रखिएगा कि इंडिया ने ये 6 प्रपोजल रखे थे जिसमें से 5 एक्सेप्ट कर लिए गए हैं और छठा प्रपोजल जो है कि नॉर्थ इंडियन रोजवुड को डिलीट कर दिया जाए अपेंडिक्स 2 से, वो रिजेक्ट कर दिया गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे with reference to single use plastic. Single use plastics को लेकर कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला है कि इट विल डिग्रेड, डिग्रेड का मतलब है break down into tiny particles after many years. बहुत सालों के बाद क्या होगा कि ये छोटे पार्टिकल्स में ब्रेक डाउन हो जाएंगे। ठीक है, दूसरा है it releases toxic chemicals which make their way into our food and water supply. ठीक है, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है ये आपको बताना है। 1 ओनली, 2 ओनली, 1 एंड 2 या फिर नाइदर। ठीक है, तो 15 सेकंड का टाइम आप लोगों के पास रहेगा, बताइए इसके बारे में। सिंगल यूज प्लास्टिक को लेकर सवाल पूछा गया है, स्टेटमेंट दिए गए हैं, इसके बारे में आपको बताना है। ये देखिए, इसके जो दोनों स्टेटमेंट है ये दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ठीक है, आइए इसके बारे में पढ़ लेते हैं जल्दी से, क्या है ये। सिंगल यूज प्लास्टिक और disposable plastic are used only once before they are thrown away और recycled. These items are things like plastic bags, straws, coffee stirrers, soda and water bottles and most food packaging. ठीक है, जो पेट्रोलियम बेस्ड प्लास्टिक है वो बायोडिग्रेडेबल नहीं होता है and usually goes into a landfill where it is buried and gets into the water and find its way into the ocean. ठीक है, प्लास्टिक विल नॉट बायोडिग्रेड, ये बायोडिग्रेड नहीं करता। ठीक है, यानी कि ये नेचुरल सब्सटेंसेस लाइक सॉइल में डिग्रेड नहीं करेगा। ठीक है, और ये क्या करेगा, इट विल डिग्रेड और break down into tiny particles after many years. और इस प्रोसेस में क्या करेगा, ब्रेकिंग डाउन की प्रोसेस में ये, ये कुछ टॉक्सिक केमिकल्स है उनको रिलीज करेगा। ये वो टॉक्सिक केमिकल्स है जो इसमें यूज किए गए थे to shape and harden the plastic, ठीक है। और ये जो चीजें हैं ये हमारे फूड में और वाटर सप्लाई में आ जाएँगी, ठीक है। These toxic chemicals are now being found in our blood stream, ये हमारे खून में पाया जाने लगा है। और लेटेस्ट रिसर्च से हमें ये पता लगा है कि इससे हमारा जो एंडोक्राइन सिस्टम है वो उसको नुकसान पहुँच रहा है और हमें cancer, infertility, birth defects, impaired immunity, इस तरीके की जो बीमारियाँ हैं वो हो रही है, ठीक है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट यहां से बना है कि more than 20 states and union territories ने इस फाइट को ज्वाइन किया है to beat the plastic pollution, ठीक है। और बैन करने की बात किस किस पे की गई है? सिंगल यूज प्लास्टिक जैसे कि carry bags, cups, plates, cutlery, straws and thermocol products. तो आप लोग देख भी रहे होंगे इसका इंप्लीमेंटेशन चल रहा है और आजकल जो प्लास्टिक का यूज है वो बहुत ज्यादा कम हो चुका है, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखेंगे दिन का, स्मूथ कोटेड ओटर्स के बारे में अभी हमने बात करी, ठीक है, उसी के रिलेटेड क्वेश्चन आ गया है। With regard to smooth coated otters consider the following statements, ठीक है। अब देखिए अगर आपको ये क्वेश्चन एग्जाम में मिलता है तो आपको लगेगा कि यार ये स्मूथ कोटेड ओटर्स जो है ये कहां से आया, ठीक है। ये स्मूथ कोटेड ओटर्स कहां से आया क्वेश्चन में, ये मैंने आपको बताया कि इसका कंटेक्स्ट क्या है, ठीक है, कि इसको साइट लिस्ट में इंक्लूड करने की बात इंडिया ने पिछले साल में करी है, तो ये चीज उस समय न्यूज में थी, ठीक है, तो वहां से ये चीज निकल के आया है, ठीक है। चलिए पहला स्टेटमेंट है कि it occurs in areas where fresh water is plentiful, जहां पर फ्रेश वाटर बहुत ज्यादा होता है ये वहां पर पाया जाता है। दूसरा है कि जो आईयूसीएन स्टेटस है इसका वो वल्नरेबल है। और तीसरा स्टेटमेंट है कि ये इंडिया में नहीं पाया जाता है, नॉट फाउंड इन इंडिया, ठीक है। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं क्या क्या सही स्टेटमेंट्स है। 15 सेकंड का टाइम है आप लोगों के पास, बताइए। जहां पर पानी ज्यादा होता है वहां पर पाया जाता है, वल्नरेबल इसका आईयूसीएन स्टेटस है और इंडिया में ये नहीं पाया जाता है, नॉट फाउंड इन इंडिया। सही जवाब बताएंगे इसका आप लोग क्या है। ये देखिए इसका जो स्टेटमेंट सही है दैट इज, ये फिर से यहां पर ऑप्शन में कुछ गड़बड़ है आई थिंक, हाँ, तो इसका जो स्टेटमेंट जो सही पूछा गया है, ठीक है, तो नॉट फाउंड इन इंडिया वाला जो है वो सही नहीं है, ठीक है, तो थर्ड इसका गलत है, पहला और दूसरा सही है, ऑप्शन ए इसका सही होगा, ठीक है, सॉरी इसको करेक्ट कर लीजिएगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट है, ठीक है। चलिए इसके बारे में देखते हैं क्या है। It occurs in areas where fresh water is plentiful, जैसे कि wetlands and seasonal swamps, rivers, lakes and rice paddies, ठीक है। आईयूसीएन स्टेटस इसका वल्नरेबल है। स्मूथ कोटेड ओटर्स जो है have been included in appendix 1 of CITES, ठीक है, ये मैंने अभी आपको पीछे बताया कि इसको सेकंड स्टेटस से फर्स्ट में ला दिया गया है। और दूसरा जो है ये ज्योग्राफिकल रीजन्स कहां कहां पर पाया जाता है वो यहां पर मैप में भी दर्शाया गया है। देखिए Bangladesh, Bhutan, Brunei, Cambodia, China, India, Indonesia, Iraq, Laos, Malaysia, Myanmar, Nepal, Pakistan, Thailand and Vietnam. मतलब मोस्ट प्रोबेबली आप कह सकते हो कि ये साउथ और साउथ ईस्ट एशिया है, ठीक है, साउथ और साउथ ईस्ट एशिया है। एक कंट्री जो सेंट्रल इंडिया की इसमें है वो है इराक। तो ये जो एक कह सकते हो कि आप एक तरीके से एक्सेप्शनल कंट्री है सेंट्रल इंडिया की, जो इसमें जहां पर ये पाया जाता है। तो इस तरीके का क्वेश्चन यूपीएससी कभी-कभी पूछ सकता है कि इनमें से आपको सेंट्रल एशिया की 4-5 कंट्रीज दे दी जाए कि वहां पर से किसमें ये जो है आपका स्मूथ कोटेड ओटर नहीं पाया जाता है, ठीक है, या पाया जाता है। तो उस तरीके के क्वेश्चन आप यहां पर से ध्यान रख सकते हैं, ठीक है।
तो चलिए ये थे आज के दिन के पांच क्वेश्चंस। आई होप आप लोग कुछ लोग जो है वो अटेम्प्ट कर रहे हैं, इस कोर्स को हेल्पफुल आप लोगों को लग रहा है। अगर ऐसा है तो प्लीज आप लोग अगर कर रहे हैं तो और लोगों को भी इसके बारे में बताइए, उनको इन्फॉर्मेशन दीजिए कि इस तरीके का कुछ कोर्स है जो इस प्लेटफॉर्म पर, इस चैनल पर चल रहा है, इसको जरूर आके अटेम्प्ट करें, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। वीडियोस अगर पसंद आ रहे हैं तो प्लीज वो भी जरूर लाइक कीजिए, उसके बारे में भी शेयर कीजिए। और अगर अपना कोई भी कमेंट, कोई भी फीडबैक आप हमें देना चाहते हैं, चाहे वो नेगेटिव फीडबैक है चाहे पॉजिटिव फीडबैक है, कोई कमेंट आप हमसे करना चाहते हैं, कोई चीज़ आप पूछना चाहते हैं, कोई क्वेरी आपको है, कोई डाउट है, तो वो नीचे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर हमें मेंशन कीजिए, ज़रूर हमें बताइए। हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए हमारा Facebook page, Twitter page, Telegram channel का आप लोग यूज़ कर सकते हैं। और मैं तो कहूँगा कि करना स्टार्ट कीजिए, सो दैट की कम्युनिटी बड़ी बनेगी, वहाँ पर हम चीज़ों को लेकर डिस्कस करेंगे, तो फिर एक अच्छा हेल्दी प्लेटफॉर्म, एक हेल्दी माहौल बनता है पढ़ाई करने के लिए, तैयारी करने के लिए, ठीक है। और बाकी अगर आप हमसे कोई भी और बात कहना चाहते हैं तो वो ookul dot C O at the rate Gmail dot com हमारी ईमेल आईडी है, वहां पर भी आप हमसे कह सकते हैं। इंस्टाग्राम पे भी आप लोग हमें फॉलो करना स्टार्ट कीजिए, मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि वहां पर भी अब हम जो अपडेट्स हैं वो रेगुलरली करने लगे हैं। ookul शिक्षा के नाम पर हम लोग इंस्टाग्राम पे है, वहां पर आप हमें ढूंढिए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे के सारे लिंक दिए हुए हैं, वहां पर आप जाके हमें फॉलो करना स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं कल के दिन में फिर से पांच क्वेश्चंस लेके Ecology एंड Environment को अभी हम कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए please please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, good night.